क्या गुजरात से बीजेपी जा रही है? क्या 2022 में गुजरात में होगा सत्ता परिवर्तन? क्यूं हार की कगार पर पहुँची बीजेपी? नमस्कार मैं हूँ परवी शेक आप सभी का हमारी स्पेशल रिपोर्ट में बहुत बहुत स्वागत है आज की इस रिपोर्ट में चर्चा गुजरात में हार की कगार पर पहुँची बीजेपी की एक तरफ भारत जोड़ो यात्रा तो गुजरात में कॉंग्रेस की युवा परिवर्तन रैली ने बीजेपी की गौरव यात्रा की हवा निकाल दी है पिछले धाई दर्शक से सत्ता पर काविज बीजेपी के लिए इस बार सत्ता की शिखर पर पहुँचना नामुम्किन नजर आ रहा है जिसको लेकर कॉंग्रेस नेता जिगनेश मेवानी ने ट्वीट करते हुए लिखा है एक तरफ युवा कॉंग्रेस की परिवर्तन यात्रा जिसे जनता का भरपूर समर्थन मिल रहा है और दूसरी तरफ भाजपा की गौरव यात्रा है जिसका खुल कर विरोध हो रहा है इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि 2022 के चुनाव में कौन सरकार बनाएगा कॉंग्रेस की युवा परिवर्तन रैली में लोगों की जबरदस भीर देखी जा रही है जो ये बता रही है कि अब गुजरात की जनता बदलाव चाहती है और इस बदलाव की हवा को कॉंग्रेस ने अपने हक में करने के लिए अपनी पूरी ताकत लगा दी है आप भी देखें कॉंग्रेस की युवा परिवर्तन रैली की ये तस्वीर है गुजरात में चुनाव का मैदान सच चुका है चुनाव आयोक कभी भी मतदान की तारीखों का एलान कर सकता है लेकिन पिछले एक महिने से बीजेपी, कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी ने राज्य में अपना चुनावी अभ्यान बेहत तेज कर रखा है 2017 में राज्य में बीजेपी और कॉंग्रेस के भी सीधा मुकाबला था कॉंग्रेस ने बीजेपी को करी टकर दी थी और उसे 99 सीटों पर समेट दिया था और इसी इरादे के साथ एक बार फिर कॉंग्रेस गुजरात की सत्ताप तक पहुशने के लिए पूरा जोर लगा रही है 15 अक्टूबर को गुजरात कॉंग्रेस ने मशाल यात्रा निकाली इस यात्रा में लोगों की भीड नजर आई जिसकी तस्वीने शेयर करते हुई कॉंग्रेस ने लिखा गुजरात के मांसा में युबा परिवर्तन यात्रा की मशाल यात्रा को अपार जन्समर्थन मिला है गुजरात में परिवर्तन हुना तै है, बीजेपी जा रही है, कॉंग्रिस आ रही है एक तरफ राहुल गांदी भारज जोड़ो यात्रा निकाल रहे हैं, जो अब तक 1000 किलोमीटर से जादा का सफर पूरा कर चुकी है फिलाल राहुल की यात्रा आंधर प्रदेश से गुजर रही है, लेकिन यात्रा का असर पूरे देश पर नज़र आ रहा है भारज जोड़ो यात्रा की कामियाबी का आलम ये है कि बीजेपी भी मजबूर होकर गुजरात में गौरव यात्रा निकाल रही है जिससे साफ है कि गुजरात में बीजेपी की हालत काफी खराब है कॉंग्रेस सत्ता विरोधी लहर को भाग चुकी है कॉंग्रेस ने अब राज्जी में अपनी यात्राओं की संख्या बढ़ा दी है बीजेपी की गौरव यात्रा राज्जी में पूरी तरह से फेल नजर आ रही है कॉंग्रेस पार्टी सुनियोजित तरीके से गुजराद के हर दिले में अपना अभ्यान तेज कर रखा है कॉंग्रेस नेता और कारेकरता राज्जी के आदेश के बात लगातार जनता के बीच जा रहे हैं और बीजेपी की नाकामियों की पोल खुल रहे हैं बीजेपी भी कॉंग्रेस के इस अभ्यान से डरी नजर आ रही है पियम मोदी खुद 10 अक्टूबर को बीजेपी कारेकरताओं को कॉंग्रेस के साइलेंट कैम्पेनिंग के बारे में आगा कर चुके हैं पियम मोदी ने कहा तक की पहले के चुनाव में कॉंग्रेस काफी शोर शराबा क्या करती थी और बीजेपी का सफाया करने की शेखी भगारती थी लेकिन 20 सालों में हम नहीं हारे इसलिए उसने कुछ नया किया है इसी कारण हमें सतर्क रहने की जरूरत है इस साहफे की कॉंग्रेस की अभ्यान ने बीजेपी पर दबाब बनाना शुरू कर दिया है जो कॉंग्रेस की मजबूती की तरफ इशारा कर रहा है गुजरात विधासभा चुनाव जैसे जैसे नज़्दी का रहा है गुजरात में राजनेतिक सरगर्मिया तेज होती जा रही है कॉंग्रेस उम्मीदवारों की लिस्ट को लेकर बड़ी ख़बर सामने आ रही है कॉंग्रेस स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक 19, 20 और 21 अक्टूबर को होगी जिसमें उम्मीदवारों की पहली सूची पर मोहर लगेगी गुजरात कॉंग्रेस की स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक दिल्ली में होगी दिवाली के बाद कॉंग्रेस उम्मीद्वारों की पहली सूची का एलान कर सकती है सूची के घोषना दो से तीन चर्णों में की जाएगी साथ ही आपर स्क्रेनिंग कमेटी की बैठक 19, 20 और 21 अक्टूबर को दिल्ली में होगे स्क्रेनिंग कमेटी के तुरंद बाद केंदری चुनाव समीथी की बैठक होनी है CEC की बैठक में कॉंग्रेस उम्मीद्वारों को अंतिम रूप दिया जाएगा कॉंग्रेस उम्मीद्वारों की पहली सूची दिवाली के बाद घोषित करने की योजना है बैठक के लिए प्रभारी रगु शर्मा, जग्दीश ठाकूर और सुखराम रठावा दिल ली जाएंगे गुजरात में इस साल के आखिर में विधानसभा चुनाव है चुनाव आयो गुजरात में कभी भी विधानसभा चुनाव की तारीखों का एलान कर सकता है चुनाव की तारीखों के अपुजरात में तमाम पार्टियों ने अपनी कमर कसली है और चुनाव प्रचार में ज़ुट गई है चुनाव से पहले तमाम एजنसिया गुजरात की जनता का मूर भापने में जुटी है सवाल पूछी जा रहे हैं कि गुजरात में सबसे बड़ा मुद्दा क्या है गुजरात की जनता किस किस आधार पर वोट करेगी गुजरात में सबसे बड़ा मुद्दा क्या है गुजरात में इस साल के अंत में विधान सभाचुनाव के लिए सबसे बड़े मुद्दे को लेकर लोगों से उनकी राय पूची गए सर्वे में गुजरात के लोगों ने बेरोजगारी को सबसे बड़ा मुद्दा माना है गुजरात के लोगों के लिए इस वक्त सबसे बड़ा मुद्दा बेरोजगारी है गुजरात में 31 फीसिदी ऐसे लोग हैं जिनें ये लगता है कि गुजरात में बेरोजगारी सबसे बड़ा मुद्दा है इसके बाद बुनियादी सुविधाय 16 फीसिदी, किसान से जोड़े मुद्दो को 15 फीसिदी, महंगाई को 8 फीसिदी, कुरोना में काम को लेकर 4 फीसिदी, कानून विवस्ता 3 फीसिदी, ब्रष्टा चार, 7 फीसिदी, राष्टिय मुद्दे को 3 फीसिदी लोगों ने और किलो मिटर से जादा का सफर टै कर चुकी है, अपनी इस यात्र में राहूल गांधी बेरोजगारी को लेकर पियम मोदी से कई बार सवाल पूर्च चुके है, आज हिंदुस्तान में 45 साल से सबसे जादा बेरोजगारी है, प्रदान मंत्री ने कहा था, हर साल 2 करोड युव को बेरोजगार कर दिया है, करनाटक में 5,5 लाग सरकारी पोस वेकंड क्यों है, और प्रदान मंत्री की पॉलिसियों ने नोट बंदी, GST और उन्होंने जो कोवेट के समय किया, उसके कारण साड़े 12 करोर युवाओं रोजगार हो गए गुजराट में विधान सभा के कुल 182 सीटे हैं, पिछले 24 साल से राज़े में बीजेपी की सरकार है, ऐसे में सबकी नजर इस बार के चुनाव पटिकी है, सवाल है कि क्या इस बार गुजराट में कोई बदलाव होगा या बीजेपी का जादू बरकरार रहेगा, राज़ बार दिल्ली और पंजाब जीतने के बाद आम आदमी पार्टी ने गुजराट में भी ताकत लगा दी है, ऐसे में मुकाबला तिरकोनियों हो सकता है, कॉंग्रेस इस बार भी बीजेपी को पूरी ताकत के साथ टक कर दे रही है, गुजराट में चल रही कॉंग्रेस की अशोक गहलोत ने तयार की है, जो इस वक्त राजिस्थान में डेरा दाल चुके हैं, तो यह थी हमारे स्पेशल रिपोर्ट, आपको हमारे ये वीडियो कैसा लगा, नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राइस जरूर दे और इस वीडियो को जाद से जादा लाइक करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि खबरें आप तक पहुशती रहें, देखते रहें डिवी लाइब, क्योंकि यहां हैं खबरें लगातार